Hello everyone, this is Dr. Gaurav Sharma इस video हम discuss करेंगे rubrious sulcus क्या होता है और का safe laparoscopic calcysctomy में क्या importance है यह जो image है laparoscopic calcysctomy में जब हम गॉल बड़े को retract कर देते हैं उसके बाद under surface of liver को इस तरीका दिखाए देता है यह है गॉल ब्लाडर, यह है falciform ligament यह है डियोडेनम यह स्टमक में से कोई इंट्रिक स्ट्रक्चर, यहाँ पर हमारा left lobe है, यहाँ पर हमारा right lobe है, जब हम देखेंगे, हाइलम से right lobe की तरफ, यह जो एक cleft है, 2-3 cm का, इसी cleft को हम rovier sulcus कहते हैं, इसका importance यहाँ है, देखें, लैप्रोस्कोपे में हमारा main concern यह होता है, कि हमें कभी भी CBD को या तो clip या injure किसी भी तरीके से नहीं होने दिना है, तो यह हमारी कैसे help करता है, अगर हम rovier sulcus के along एक line draw करेंगे, उस line को हम बोल देता है, R4U line, इस line के उपर अगर हमारा disection रहेगा, तो देरा very less chances कि CBD की injury हो, कैसे, एक certainty के duct और cystic artery इस line के उपर ही रहती है, और इस line के नीचे CBD आने के chances बढ़ जाते हैं, तो अगर हम यह principle follow करें, कि हमारा disection, clipping, जो भी रहेगा, वो इस line के उपर ही रहेगा, तो CBD को injury होने के chances बच जाएंगे, यह जो diagram है, इसको आप देखेंगे, तो इसको और अच्छे से हम समझ सकते हैं, देखें, यह है हमारी right और left hepatic duct, मिलके बना रही है common hepatic duct, this is common bile duct, और यह है cystic duct, इसको हमने retract कर रखाए, यह अपनी anatomical position में भी नहीं है, अगर हम reviewer sulcus के along एक line draw करें, और हमारी सारी clipping और disection इस line के उपर ही होगी, तो there is very less chance कि CBD जो है हमारी उसको injury होगी, यही ची section वाला triangle है, वो भी इस plane के उपर ही होता है, हमें हमारा सारा disection और clipping इस plane के उपर रखनी है, again very easily मैं समझाया हुआ है, यह जो green area है, यह safe area क्योंकि यह R4U line या फिर ruby or sulcus के उपर है, इसके नीचे का जो area है, यहाँ अगर आपने clipping करी, तो there is very high chance कि CBD की injury होगी, now ruby or sulcus के यह देखा गया है, कि इसमें right posterior sectional pedicle मिलता है, 5% of the time इसमें anterior sectional pedicle भी मिल सकता है, यह जो sulcus है, इसे हम, अगर इसका content आपको visible है, तो इसको हम open कह देते हैं, अगर इसका content नहीं visible है, तो यह close sulcus हो जाएगा, main significance है, इस sulcus के along, एक line आपको imaginary line draw करना है, और अपना disection आपको इ यह लापरिस्कोपिक चलससेक्टमी, थैंक य।